नमस्कार मित्रों, desire point चैनल के एक नए वीडियो लेक्चर में मैं हूं अमित दुबे और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम कक्षा 10 के footprint without feet supplementary reader के फर्स्ट चैप्टर का अध्ययन करेंगे, जिसका नाम है a triumph of surgery. Video शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा प्रॉमिस करता हूं कि जब ये वीडियो खत्म होगा तो आपके लिए ये चैप्टर धुआं होने वाला है, यानी आपको इस चैप्टर में आज के बाद कोई भी डाउट नहीं रह जाएगा, ये मेरा प्रॉमिस है। तो चलिए अपने चैप्टर पर चलते हैं। चैप्टर बहुत ज़्यादा मज़ेदार है, बहुत मनोरंजक है और एक बात मैं गारंटी के साथ आपसे कह सकता हूँ कि इस चैप्टर को पढ़ने में आपको बहुत मज़ा आएगा। तो a triumph of surgery इस चैप्टर का नाम है और जेम्स हैरियट इसके लेखक हैं। तो अ ट्रायम्फ, ट्रायम्फ मतलब होता है विजय, जीत, ऑफ सर्जरी, सर्जरी का मतलब तो सर्जरी होता है, तो सर्जरी की जीत इस अध्याय का नाम है। जेम्स हैरियट इसके लेखक हैं। और अबाउट the lesson मैं आपको थोड़ा सा इस कहानी के बारे में बता दूं तो एक कुत्ता है और उसी कुत्ते के इर्द गिर्द ये सारी की सारी कहानी घूमती है। उसकी मालकिन बहुत ज़्यादा अमीर है और वो कुत्ता किस तरह से कैसी कैसी चीज़ों का सामना करता है, ये सारी चीज़ें हम इस कहानी को पढ़कर समझेंगे, क्योंकि अगर मैंने पहले बता दिया तो कहानी का मज़ा थोड़ा सा किरकिरा हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं। अनुवाद सहित है, अनुवाद पर ध्यान नहीं देना है क्योंकि अनुवाद देखकर अगर आप पढ़ते हैं तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। ठीक है, तो देखिए क्या कहते हैं, पुस्तक राजीव प्रकाशन की है। कहते हैं कि ट्रिकी, कुत्ते का नाम ट्रिकी है। अ स्मॉल डॉग, एक छोटा कुत्ता, is pampered, pampered मतलब होता है देखभाल करना, एंड ओवरफेड, ओवरफेड, फेड मतलब खिलाना, ओवरफेड मतलब जरूरत से ज्यादा खिलाना, यानी बहुत ज्यादा खिलाना। तो ट्रिकी एक स्मॉल कुत्ता है, यानी एक छोटा कुत्ता है, is pampered उसका ध्यान रखा जाता है, एंड ओवरफेड और उसे बहुत ज्यादा खिला दिया जाता है, बाय रिच मिस्ट्रेस, रिच मतलब अमीर, मिस्ट्रेस मतलब मालकिन, उसकी अमीर मालकिन के द्वारा। फिर से कि Tricki a small dog, Tricki एक छोटा कुत्ता है, is pampered और उसका ध्यान रखा जाता है, एंड ओवरफेड और उसे बहुत ज़्यादा खिला दिया जाता है, बाय रिच मिस्ट्रेस उसकी अमीर मालकिन के द्वारा, यानी उसकी अमीर मालकिन। ट्रिकी एक छोटा कुत्ता है जिसका ध्यान उसकी अमीर मालकिन रखती है और उसे बहुत ज़्यादा खिला देती है। He falls seriously ill, he falls seriously ill, वह गंभीर रूप से बीमार पड़ जाता है, वह बहुत ज़्यादा बीमार हो जाता है। एंड his mistress और उसकी मालकिन कंसल्ट्स बात करती है अ वेटरनरी सर्जन, एक पशु डॉक्टर से।
पशुओं की जो देखभाल करते हैं, जानवरों की जो देखभाल करते हैं, उनसे बात करती हैं। सर्जन है तो सर्जन भी कह सकते हैं, पशु सर्जन कह सकते हैं, ठीक है। तो और उसकी मालकिन एक पशु सर्जन से बातचीत करती हैं, यानी उनसे पूछती हैं कि भाई क्या हो गया, ये कैसे ठीक होगा, ये बहुत ज़्यादा बीमार हो गया है ना, तो ये चीज़। Does he perform an operation, क्या कुत्ते का ऑपरेशन करना पड़ेगा? डज द डॉग रिकवर, क्या कुत्ता ठीक हो जाता है? ये दो क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। Does he perform an operation, क्या कुत्ते का ऑपरेशन करना पड़ेगा? डज द डॉग रिकवर, क्या कुत्ता ठीक हो जाता है? तो ये चीज जानने के लिए आपको इस चैप्टर को पूरा पढ़ना पड़ेगा। तो चलिए आगे चलते हैं। देखिए, I was really worried about Tricky this time. ये डॉक्टर हैं। अब डॉक्टर कह रहा है कि I was really worried, मैं वास्तव में बहुत चिंतित था अबाउट ट्रिकी, ट्रिकी को लेकर। ट्रिकी कौन है? ट्रिकी कुत्ता है, ठीक है। कुत्ते ट्रिकू, ट्रिकी को लेकर मैं वास्तव में बहुत ज्यादा चिंतित था दिस टाइम, इस बार। इस बार मैं कुत्ते ट्रिकी को लेकर बहुत ज्यादा चिंतित था। I had pulled my, uh, pulled up my car, I had pulled up my car, मैंने अपनी कार रोक दी। पुल्ड अप मतलब रोकना, तो मैंने अपनी कार रोक दी। When I saw him, जब मैंने उसे देखा। किसे देखा? कुत्ते को। तो जब मैंने उसे देखा तो मैंने अपनी कार रोक दी इन स्ट्रीट, गलियों में। जब मैंने गलियों में उसे देखा तो मैंने अपनी कार रोक दी। स्ट्रीट मतलब सड़क। विथ his mistress, अपनी मालकिन के साथ। एंड I was shocked, और मैं चौंक गया एट हिज अपीयरेंस, उसे देखकर, यानी कुत्ते को देखकर मैं चौंक गया, क्योंकि वो कुत्ता बहुत ज्यादा मोटा हो गया था, बहुत ज्यादा बीमार होने की वजह से वो बहुत बेकार दिख रहा था, इसलिए उसका अपीयरेंस, उसको देख करके ये चौंक गए। फिर से, I was really worried about Tricky this time. देखिए, I was really worried, मैं वास्तव में बहुत चिंतित था अबाउट ट्रिकी दिस टाइम, इस बार कुत्ते ट्रिकी को लेकर, यानी कुत्ते ट्रिकी को लेकर इस बार मैं सचमुच बहुत ज्यादा चिंतित था। I had pulled up my car, मैंने अपनी गाड़ी रोक दी। When I saw him in the street, जब मैंने, जब मैंने उसे सड़क पर देखा। विथ his mistress, अपनी मालकिन के साथ। एंड I was shocked, और मैं शॉक्ड हो गया, मैं चौंक गया या मैं हक्का बक्का रह गया। एट हिज अपीयरेंस, उसे देखकर, और मैं उसे देखकर चौंक गया।
ठीक है। He had become hugely fat, he had become वह बन गया था या हो गया था, ह्यूगली फैट बहुत ज़्यादा मोटा, वो बहुत ज़्यादा मोटा हो गया था। Like a bloated sausage, bloated sausage मतलब फूले हुए मांस की तरह लग रहा था, ऐसा लग रहा था जैसे मांस फूल गया हो, विथ अ लेग और पैर लगा दिए गए हों, एट ईच कॉर्नर चारों कोने पर। यानी he had become hugely fat, वो बहुत ज़्यादा मोटा हो गया था, लाइक और ऐसा लग रहा था अ ब्लॉटेड शूसेज और फूले हुए मांस की तरह लग रहा था, विथ अ लेग जिसके पैर लगा दिए गए हों, एट ईच कॉर्नर चारों कोनों पर। कुत्ते के चार पैर होते हैं ना, तो वही कहते हैं कि चारों कोनों पर ऐसा लग रहा था कि फूले हुए मांस के चारों कोनों पर पैर लगा दिया गया हो। ठीक है। His eyes उसकी आंखें ब्लड शॉट लाल हो गई थी, ब्लड मतलब लाल, तो ब्लड शॉट थी, उसकी आंखें लाल थी, एंड रियूमी और कीचड़ से भरी थी, उसकी आंखें लाल थी और कीचड़ से भरी थी। स्टार्ड स्ट्रेट अहेड, स्टार्ड मतलब उसने देखा, स्ट्रेट मतलब सीधा, अहेड मतलब आगे की ओर। जब उसने सीधा आगे की ओर देखा, एंड his टंग तो उसकी जीभ लोल्ड फ्रॉम his Jos उसके जबड़ों से झूल रही थी। यानी उसने जब सीधे स्टार्ड स्ट्रेट अहेड, जब उसने सीधे सामने की ओर देखा तो उसकी जीभ उसके जबड़ों से झूल रही थी या फिर बाहर निकली हुई थी। ठीक है, अब अगला सेंटेंस आपको ध्यान से समझना है, नहीं तो आप कंफ्यूज होंगे। ठीक है, देखिए, Mrs Pumphrey, Mrs Pumphrey hastened to explain, hastened मतलब होता है जल्दबाजी से, शीघ्रता से। तो Mrs Pumphrey hastened to explain जल्दबाजी में बताया, मिसेस पम्फ्रे ने जल्दबाजी में बताया या फिर शीघ्रता से बताया। किसको बताया? वो जो डॉक्टर गाड़ी से उतरे थे उनको मिसेस पम्फ्रे कुत्ते की मालकिन है मिसेस पम्फ्रे। ठीक है, तो मिसेस पम्फ्रे ने डॉक्टर को बताया, Mrs Pumphrey hastened, hastened to explain, Mrs Pumphrey ने जल्दबाजी में या शीघ्रता से बताया, ही वाज सो लिस्टलेस, वह बहुत ढीला ढाला हो गया है, यानी जो कुत्ता है ये बहुत ढीला ढाला हो गया है, सुस्त हो गया है। मिस्टर हेरियट, डॉक्टर का नाम है हेरियट, ठीक है, डॉक्टर का नाम हेरियट है, तो मिस्टर हेरियट ये बहुत ढीला ढाला हो गया है। He seemed to have no energy, he seemed ऐसा लगता है, टू हैव नो एनर्जी कि इसके पास ताकत ही नहीं है, ऐसा लगता है कि इसमें ताकत ही नहीं है। I thought he must be suffering from malnutrition, यानी मुझे लगा मैलन्यूट्रिशन, मतलब होता है कुपोषण, ठीक है। तो I thought मुझे लगा he must have been suffering कि यह शिकार हो गया है फ्रॉम मेलन्यूट्रिशन, कुपोषण का। मुझे लगा ये कुपोषण का शिकार हो गया है, सो इसीलिए I have been giving him some little extra, मैं इसे कुछ ज़्यादा दे रही हूँ बिटवीन मील, खाने के अतिरिक्त, यानी भोजन के अतिरिक्त मैं इसे कुछ अन्य चीज़ें भी दे रही रही हूँ, ठीक है। ध्यान से समझिए, कंफ्यूज हो जाएँगे, इसलिए मैंने कहा था कि I thought he must be suffering from malnutrition, मतलब मुझे लगा ये कुपोषण का शिकार हो गया है, यहाँ तक समझ में आ गया। सो, इसीलिए I have been giving him some little extra, इसीलिए मैं कुछ इसे कुछ अन्य चीजें दे रही हूँ बिटवीन मील, मील मतलब होता है भोजन, तो मैं इसीलिए इसे भोजन के अलावा कुछ अन्य चीजें दे रही हूँ टू बिल्ड हिम अप, ताकि यह मजबूत हो जाए, ताकि यह ताकतवर हो जाए। सम माल्ट, देखिए एक एक चीज का मतलब समझ लीजिएगा, हो सके तो कहीं पर लिख लीजिए। माल्ट का मतलब होता है एक तरह का पेय होता है जिसे पिया जाता है, ठीक है। तो माल्ट को आप माल्ट बोल सकते हैं, जानते रहिए कि एक तरह का पेय पदार्थ है, ठीक है। एंड कोड लीवर ऑयल, और कॉड मछली का तेल। इसे क्या क्या चीजें देती हैं खाने के अतिरिक्त? माल्ट देती हैं, कॉड मछली का तेल देती हैं, and a bowl of Horlicks, और एक कटोरा हॉर्लिक्स देती हैं। आपने कभी सुना है कुत्ते को हॉर्लिक्स पिलाया गया हो? नहीं ना। तो सोचिए कैसी कैसी चीजें उसे खिला रही हैं ये। तो सब माल्ट, मैं इसे कुछ माल्ट देती हूँ, एक तरह का पेय पदार्थ है, कॉड मछली का तेल देती हूँ और एक कटोरा हॉर्लिक्स देती हूँ एट नाइट, रात्रि के समय, टू मेक हिम स्लीप, ताकि यह आराम से सो सके। नथिंग मच रियली, यानी बहुत ज़्यादा तो नहीं दे रही ना। अब डॉक्टर से पूछ रहे हैं कि बहुत ज़्यादा तो नहीं खिला रही ना। नथिंग मच रियली, वास्तव में बहुत ज़्यादा तो नहीं है। नथिंग मच रियली यानी वास्तव में बहुत ज़्यादा तो नहीं है। आगे चलते हैं, आगे कहते हैं कि and did you cut down the sweet things as I told you. Doctor कह रहा है कि एंड और did you cut down, क्या आपने कम कर दिया, the sweet things, मीठी चीजें, एज I told you, जो मैंने आपको बताई थी, यानी क्या आपने जो चीजें मैंने बताई थी उन मीठी चीजों को खिलाना बंद कर दिया। डॉक्टर कह रहा है and did you cut down, क्या आपने बंद कर दिया है द स्वीट थिंग्स, मीठी चीजें खिलाना, एज I told you, जैसा मैंने आपको कहा था। तो क्या आपने इसे मीठी चीजें खिलाना बंद कर दिया है, डॉक्टर ने पूछा। तो ओह अरे, I did for a bit, मैंने थोड़ा कोशिश की थी, but he seem to be so weak, लेकिन ये बहुत कमजोर दिख रहा था। I had to relent, इसलिए मुझे छूट देनी पड़ी।
Oh I did for a bit, हाँ मैंने कोशिश की थी, but he seem to be so weak, लेकिन यह बहुत कमज़ोर दिख रहा था। मालकिन कह रही है कि ये बहुत कमज़ोर दिख रहा था। I had to relent, मुझे छूट देनी पड़ी। He does love cream cakes, इसे क्रीम केक बहुत पसंद है, एंड चॉकलेट सो, और चॉकलेट भी। इसे क्रीम केक और चॉकलेट बहुत पसंद है, यानी इसे क्रीम केक और चॉकलेट बहुत पसंद है। I can't bear to refuse him, मैं इसे मना नहीं कर सकती, यानी वो उस कुत्ते से बहुत ज़्यादा प्रेम करती हैं, तो कह रही हैं कि मैं एक अपने कुत्ते को मना नहीं कर सकती। तो I look down again at the little dog, मैंने दोबारा लुक्ड डाउन अगेन, मैंने दोबारा लुक डाउन देखा एट द लिटिल डॉग, छोटे कुत्ते की ओर। मैंने दोबारा छोटे कुत्ते की ओर देखा। डॉक्टर कह रहा है कि मैंने दोबारा छोटे कुत्ते की ओर देखा। दैट वाज द ट्रबल, यही समस्या थी। Tricky's only fault was greed, greed मतलब होता है लालच। ट्रिकी की ओनली फॉल्ट यही गलती है, यानी ट्रिकी का लालच ही उसकी गलती है। ट्रिकी का लालच ही उसकी गलती है। He had never been known to refuse food, he had never been known to refuse, refuse मतलब मना करना, फूड मतलब भोजन को। तो यह खाने को कभी भी मना नहीं करता है, खाने के लिए ये कभी भी मना नहीं करता है, यानी वो बहुत भुक्खड़ कुत्ता था। He would tackle a meal, यह भोजन कर सकता है एट एनी आवर, किसी भी घंटे, of the day and और नाइट, दिन और रात में किसी भी घंटे ये भोजन कर सकता है, यानी चाहे, चाहे जब आप उसको दे दीजिए भोजन करने के लिए वो खा लेगा। ऐसा नहीं है कि तुरंत खाया है फिर उसके एक घंटे बाद आप देंगे तो नहीं खाएगा, वो खा लेगा। तो कहने का मतलब है he had never been known to refuse food, वो खाने को कभी भी मना नहीं करता है। He would tackle a meal at any hour of the day और नाइट, वो दिन और रात में किसी भी घंटे भोजन कर सकता है। एंड I wondered, और मुझे आश्चर्य था, अबाउट ऑल द थिंग्स, उन सभी चीज़ों के बारे में मिसेस पम्फ्रे, जो मिसेस पम्फ्रे ने हैडंट, हैडंट मेंशन्ड बताई थी, यानी जो चीज़ें मिसेस पम्फ्रे ने मुझे बताई थी उन चीज़ों के बारे में मुझे आश्चर्य था। जैसे कि उन्होंने बताया कि इसे माड़ पिला रहे हैं ना, और ये है ना यहाँ पे माल्ट, एल्कोहल पेय, काल मछली का तेल और एक प्याला हॉर्लिक्स। तो हॉर्लिक्स वगैरह ये सारी चीज़ें कुत्तों को कौन खिलाता है भाई? ये सारी चीज़ें सोचकर डॉक्टर भी थोड़ा सा अचंभित हो गए, कंफ्यूज हो गए कि ये सारी चीज़ें क्या-क्या बता रही हैं ये हमको। तो वही कहते हैं कि एंड I wondered, और मुझे आश्चर्य था अबाउट ऑल द थिंग्स, उन सभी चीज़ों के बारे में मिस्टर पम्फ्रे हैडंट मेंशन्ड, जो मिसेस पम्फ्रे ने मुझे बताई थी, यानी मिसेस पम्फ्रे ने जो चीज़ें मुझे बताई उनको सोचकर मैं आश्चर्यचकित हो गया। Are you giving him plenty of exercise, are you giving him, क्या आप इससे कराती हैं प्लेंटी ऑफ एक्सरसाइज, क्या आप इससे व्यायाम करवाती हैं।
वेल, हाँ, he has his little walks with me, वह मेरे साथ थोड़ा घूमने निकलता है, एज you can see, जैसा तुम देख सकते हो। यह मेरे साथ थोड़ा घूमने निकलता है, एज you can see, जैसा तुम देख सकते हो। बट हॉगकिन, लेकिन हॉडकिन द गार्डनर, मेरा माली, लेकिन मेरा माली Hodgkin has been down with lumbago. Lumbago मतलब होता है गठिया रोग, लेकिन मेरे माली को गठिया रोग हो गया है, मेरा माली गठिया रोग से ग्रसित है। So there has been no ring throwing lately. Ring throwing मतलब होता है रिंग का खेल, जिसमें रिंग में दौड़ करके रिंग से निकलना होता है, ठीक है। तो रिंग थ्रोइंग लेटली, इसीलिए सो इसीलिए there has been no ring throwing lately, लंबे समय से या काफी समय से या पिछले कुछ दिनों से रिंग थ्रोइंग, रिंग का खेल नहीं हो रहा है, इसीलिए से इसीलिए पिछले कुछ दिनों से रिंग का खेल नहीं हो रहा है, यानी कुत्ता रिंग पार नहीं कर रहा, ये सारी चीजें जो वो करता था, व्यायाम करता था, ये सारी चीजें वो नहीं कर रहा, सिर्फ वो चलता है, टहलने निकलता है बस। इसे मैं फिर से एक्सप्लेन करता हूँ। Well he has his little walks with me as you can see, फिलहाल यह मेरे साथ थोड़ा घूमने निकलता है जैसा कि तुम देख सकते हो। बट हॉडकिन द गार्डनर, लेकिन हॉडकिन जो मेरा माली है, हैज बीन डाउन विथ लम्बेंगो, वह गठिया रोग से पीड़ित है। So there has been no ring throwing lately, इसीलिए पिछले कुछ दिनों से कुत्ते को रिंग का खेल नहीं खिलाया जा रहा है। आसान है, आगे चलते हैं। तो I tried to sound severe, मैंने कठोर बनने की चेष्टा की या मैंने कठोरता दिखाने की चेष्टा की। Now I really mean this, यानी अब मेरी सुनिए, अब मेरी बात को ध्यान से सुनिए। डॉक्टर बोलता है ना गुस्सा होके कि अब मेरी बात को ध्यान से सुनिए। If you don't cut his food right down, अगर आप इसका भोजन कम नहीं करती हैं, and give him more exercise, और इससे अधिक व्यायाम नहीं करती करवाती हैं, he is going to be really ill, तो ये वास्तव में बहुत बीमार पड़ जाएगा। You must harden your heart, आपको अपने हृदय को कठोर करना होगा, and keep him on a very strict diet, और इसके भोजन को कम करना होगा। ठीक है। Mrs Pumphrey wrung her hands, Mrs Pumphrey ने अपने हाथों को रगड़ा।
ओह I will, हाँ मैं करूँगी। मिस्टर हेरियट, मिस्टर हेरियट, हाँ मैं ऐसा ही करूँगी। I am sure you are right, मैं जानती हूँ आप सही कह रहे हैं। बट इट्स सो डिफिकल्ट, लेकिन ये बहुत कठिन है। सो वेरी डिफिकल्ट, यह बहुत ही ज्यादा कठिन है, क्योंकि वो कुत्ते से प्रेम करती थी। देखिए कुत्ते की हालत देखिए कैसे हो गया है, ढक्कन की तरह लग रहा है ना। She set off her head down, she set off head down, उन्होंने अपना सर नीचे किया, अलोंग द रोड, और सड़क पर आगे जाने लगी। वह अपना सर नीचे करके सड़क पर आगे जाने लगी। As if determined, as if determined मतलब होता है निश्चय करना, तो ऐसा लग रहा था जैसे उन्होंने निश्चय कर लिया है to put the new regime, कुत्ते के भोजन को कम करने का। रिजीम मतलब भोजन, न्यू रिजीम मतलब नया तरीका, यानी भोजन करने का नया तरीका, कुछ नया नियम जो बनाया जाता है उसको न्यू रिजीम बोलते हैं। तो सीधा सीधा आप बोलेंगे कुत्ते को भोजन, कुत्ते के भोजन को कम करने का तो उन्होंने निश्चय कर लिया हो, इनटू प्रैक्टिस और व्यायाम कराने का निश्चय कर लिया हो, इमीडिएटली तुरंत ही, यानी she set off head down, उन्होंने अपना सर नीचे किया, अलोंग द रोड और सड़क पर आगे जाने लगी, एज if determined, और ऐसा लग रहा था कि उन्होंने निश्चय कर लिया है, to put the new regime, कुत्ते के भोजन को कम करने का, इनटू प्रैक्टिस इमीडिएटली और उससे तुरंत व्यायाम करवाने का। आसान था, आगे देखते हैं। I watched their progress, मैं उन्हें जाते हुए देख रहा था, विथ ग्रोइंग कंसर्न, कंसर्न मतलब होता है चिंता, ग्रोइंग मतलब बढ़ना, तो बढ़ती हुई चिंता के साथ मैं उन्हें जाते हुए देख रहा था। Tricki was tottering along, tottering along in his little tweed coat. Tricki was tottering along, Tricki लड़खड़ा कर चल रहा था, in his little tweed coat, in his अपनी लिटिल छोटी, ट्वीड मतलब ट्वीड कोट, ट्वीड कोट एक कोट होती है जो सर्दियों में पहनी जाती है जाड़े से बचने के लिए। तो ट्रिकी अपनी ट्वीड कोट में लड़खड़ा कर चल रहा था। He had whole a wardrobe, उसके पास पूरी अलमारी भरी पड़ी है ऑफ these quotes, ऐसे कोट से। सोचिए कुत्ते की भी चांदी है, पूरे की पूरे अलमारी में ऐसी, ऐसे कोट भरे पड़े हैं। फॉर द कोल्ड वेदर, ठंड में पहनने के लिए। एंड अ रेन कोट, और एक रेन कोट भी है फॉर द वेट डेज, बरसात में पहनने के लिए। यानी ठंड में पहनने के लिए उसकी अलमारी ऐसे कोट से भरी पड़ी है और इसके अतिरिक्त उसके पास एक रेन कोट भी है, तो जो बरसात में पहनने के लिए उसके पास एक रेन कोट भी है। फिर से कि he had whole a ward wardrobe of these coats, उसके पास एक पूरी अलमारी ऐसे कोटों से भरी पड़ी है।
फॉर the cold weather, ठंड में पहनने के लिए, and rain coat for the wet days, और बरसात में पहनने के लिए उसके पास एक रेन कोट भी है ना। हम में से अधिकतर लोगों के पास रेन कोट नहीं होगा, लेकिन सोचिए कुत्ते के पास रेन कोट था, मेरे पास खुद ही नहीं है। ही स्ट्रगल्ड ऑन, वो संघर्ष कर रहा था, यानी वो बहुत मुश्किल से आगे बढ़ रहा था। Ring dropping in his harness, अपने ही वजन को संभालते हुए, मैं इसे बढ़ा के नहीं कहूँगा, आप ऐसा कहिए कि अपने भार की वजह से वह बड़ी मुश्किल से आगे बढ़ पा रहा था। I thought it won't be long before, I thought मैंने सोचा, it won't be long before ज़्यादा समय नहीं लगेगा, बिफोर I heard जब मुझे यह सूचना मिलेगी, from Mrs Pumphrey, Mrs Pumphrey से जब मुझे यह सूचना मिलेगी, यानी कौन सी सूचना मिलेगी, ये सूचना, यानी कहने का मतलब यहाँ पे ये है, लिखा नहीं है बस इसको कह, मतलब इनके कहने का मतलब ये है कि I thought मैंने सोचा, it won't be long यानी ये ज़्यादा लंबे समय तक टिकेगा नहीं, बिफोर I heard और मुझे I heard सूचना मिलेगी, मृत्यु का समाचार मिलेगा, from Mrs Pumphrey, Mrs Pumphrey से, यानी मैंने सोचा कि यह कुत्ता ज़्यादा दिनों तक जीवित नहीं रहेगा और जल्द ही इसकी मृत्यु का समाचार मुझे मिसेस पम्फ्रे से मिलेगा। ठीक है, I thought मैंने सोचा, it won't be long ये कुत्ता ज़्यादा दिन तक जीवित नहीं रहेगा, before I heard from Mrs Pumphrey और इसकी मृत्यु का समाचार मुझे जल्द ही मिसेस पम्फ्रे से मिलेगा। The expected call यानी जो जिस कॉल, जिस फोन कॉल की मैंने आशा की थी, came within a few days वह कुछ ही दिनों में आ गया। जिस कॉल की मैंने आशा की थी, जिस बुलावे की मैंने आशा की थी, वह कुछ ही दिनों में आ गया। Mrs Pumphrey was distraught, Mrs Pumphrey बहुत परेशान थी, दुखी भी कह सकते हैं, ठीक है, दो मतलब हो सकते हैं। तो मिसेस पम्फ्रे बहुत ज़्यादा परेशान थी। Tricki would eat nothing, Tricky कुछ भी नहीं खा रहा है। Refuse even his favourite dishes, अपनी पसंदीदा डिशेस को भी वो मना कर रहा है। डिशेस मतलब व्यंजन, तो अपने पसंदीदा व्यंजन को भी वो मना कर रहा है, यानी चॉकलेट, क्रीम केक, इन सब चीज़ों को भी वो मना कर रहा है। Didn't want to go for walk, sorry मैंने एक लाइन छोड़ दी। एंड बिसाइड्स, और इसके अतिरिक्त he had bought of vomiting, वो उल्टियाँ कर रहा है, और इसके अतिरिक्त वो उल्टियाँ कर रहा है। He spent all his time laying on a rug, he spent वह बिताता है ऑल his time अपना पूरा समय लेइंग लेट कर ऑन अ रग, एक रग पर लेट कर यानी एक बिस्तर पर लेट कर वह अपना सारा समय बिताता है। पैंटिंग, ठीक है, didn't want to go for walks, walk पर भी यानी टहलने के लिए भी नहीं जाना चाहता। Didn't want to do anything और कुछ भी नहीं करना चाहता है।
ठीक है। I had made my plans in advance, मैंने अपना प्लान, मैंने पहले से ही अपनी योजना बना ली थी। डॉक्टर कह रहा है कि I had made my plans in advance, मैंने पहले से ही अपनी योजना बना ली थी। The only way was to get Tricki out of the house for a period. The only way यानी कुत्ते को ठीक करने का एक ही तरीका था, was to get Tricki out, कि कुत्ते को, ट्रिकी को बाहर निकाला जाए, ऑफ the house, उस घर से, फॉर अ पीरियड, कुछ समय के लिए। कुत्ते को ठीक करने का केवल यही एक तरीका था कि उसे कुछ समय के लिए घर से बाहर निकाला जाए। आई सजेस्टेड, मैंने सुझाव दिया, that he must be hospitalised, कि उसे हॉस्पिटल में भर्ती कर दिया जाए, फॉर अबाउट अ फोर्टनाइट, एक पखवाड़े के लिए। उसे एक पखवाड़े के लिए हॉस्पिटल में भर्ती कर दिया जाए, to be kept under observation, ताकि उस पर नज़र रखी जा सके, उसकी देखभाल की जा सके। फिर से I had made my plans in advance, मैंने पहले से ही अपनी योजना बना ली थी। The only way was to get Tricki out of the house for a period, कुत्ते को ठीक करने का यही एक तरीका था कि ट्रिकी को घर से बाहर निकाला जाए, या फिर आप इसे ऐसे भी कह सकते हैं कि केवल मात्र एक ही उपाय था कि कुत्ते को यानी ट्रिकी को घर से कुछ समय के लिए बाहर निकाला जाए। I suggested, मैंने सुझाव दिया, that he be that he be hospitalised, कि उसे अस्पताल में भर्ती कर दिया जाए, for about a fortnight. Fortnight का मतलब होता है पखवाड़ा, ठीक है, एक पखवाड़े के लिए, कम से कम एक पखवाड़े के लिए उसे अस्पताल में भर्ती कर दिया जाए, to be kept under observation, ताकि उसकी देखभाल की जा सके। The poor lady, poor मतलब गरीब नहीं है, वो बहुत अमीर थी, इसलिए उनके कुत्ते की अलमारी भरी पड़ी थी कपड़ों से। पुअर मतलब बेचारी। द पुअर लेडी, बेचारी महिला, ऑलमोस्ट सॉन्ड, लगभग अचेत हो गई, यानी बेचारी महिला लगभग अचेत हो गई। यह सुनकर बेचारी महिला लगभग अचेत सी हो गई। शी वाज श्योर, वह मानती थी या फिर उनका ये मानना था, he would pine, he would pine कुत्ता, ही यूज हुआ है कुत्ते के लिए, सी यूज हुआ है महिला के लिए, ठीक है। शी वाज श्योर, उनका यह मानना था, ही कि कुत्ता वुड पाइन तड़पेगा, एंड डाई और मर जाएगा। इफ ही यानी ही फिर से यूज हुआ, यानी किसके लिए, कुत्ते के लिए। यदि कुत्ता did not सी नहीं देखता है, हर, हर किसके लिए यूज हुआ, सी का हर होता है यानी महिला के लिए, यानी उनको, यदि कुत्ता उनको नहीं देखता है एवरी डे, प्रत्येक दिन। यहाँ पे सेंटेंस को ध्यान से समझिए, सी और हर महिला के लिए यूज हुआ है, ही कुत्ते के लिए यूज हुआ है। तो she was sure, वहाँ वहाँ उनको यहाँ मतलब उनको यह एहसास था या फिर उनको ये विश्वास था ही कि कुत्ता वुड पाइन तड़पेगा एंड डाई और मर जाएगा इफ ही यदि वह did not see हर उनको नहीं देखता एवरी डे प्रत्येक दिन। यानी यदि वह कुत्ता उनको हर दिन नहीं देखता है तो वह तड़पेगा और मर जाएगा। शी वाज श्योर, यह उनका विश्वास था। अब कुत्ते की आगे की कहानी को हम अगले पार्ट में पढ़ेंगे। यहाँ तक हमने अध्ययन कर लिया है। अगर वीडियो पसंद आया तो अपने मित्रों के साथ भी शेयर कीजिएगा ताकि वहाँ भी इसका लाभ ले सकें। अगला वीडियो लेक्चर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा या फिर आप प्लेलिस्ट में जाकर आराम से देख सकते हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।